रात को सिरफ दाल रोटी खाना कभी-कभी बहुत ही बोरिंग हो जाता है तो इसलिए ना मैं दाल रोटी के साथ खाने वाले स्लाइडिस का स्टॉक रेडी ही रखती हूँ और आज मैंने बनाए ये भरवा करेले वो भी चक्दे स्पाइसिस का यूज करकर तो चलो सबसे पहले करेलो की फिलिंग रेडी कर लेते हैं जिसमें मैंने अड़ किया है चक्दे का जीरा हिंग फिर इसमें मैंने डाले है प्याज, जीत्री पेस, इसे जादा देर नहीं बुनना है फिर इसमें मेंने डाला है नमक और चक्दी स्पाइस जैसे की कश्मीरे में चहल्दी तो अच्छे से मिक्स कर देंगे फिर इसमें में आड़ किये हैं टमाटर यसमें आड़ करेंगे चक्दी स्पाइसिस जैसे की धनिया पाउडर, गरम, मसाला, कसुरी, मेथी अच्छे से mix कर देंगे और इसे 5-10 मिनिट के लिए पकाएंगे और जब हमारी filling ready हो जाएगी एंड में डालेंगे धनिया धनिया तो स्वाधी बढ़ा देता है भाई करेलो को मैंने पहले ही अच्छे से दो कर सुखा लिया था और अब हम इसमें add करेंगे filling करेलों में filling आपको अच्छे से दबा कर भरनी है ताकि जब हम इसे fry करेंगे ये फिलिंग बाहर ना आए बस फिर अब हम इने fry करेंगे fry हमें इने सरसो के तेल में करना है पहले तेल को चिसे गरम कर देंगे फिर इसमें रखेंगे करेले और इन्हें ढग कर चार से पांच मिनिट के लिए पकाएंगे इन्हें आपको चारों तरव से अच्छे से पका लेना है and that's it, your भरवा करेला is ready